सबसे पहले तो मैं साथी लीना शबनम हर्शवर्धन की जो टीम है जिनोंने इंक्ल्यूजिव इंडिया के नाम से इनिसेटिव लिया उनका धन्यवाद किये बिना नहीं रह सकती क्योंकि कठ्थुआ की उन आव की और जो रीसेंट घटनाई हुआ उसके बाद बहुत strongly ये जरूरत मैसूस हो रही थी आपस मैं exchange की जो है वो साथियों ने मौका दिया हमें और ये inclusive इंडिया का जो आईडिया है साथियों इसको मैं अपना हमारा जो काम है हरियाना हमें करते हुए दूसरी जगहों पे करते हुए मुझे ये लगता है कि केवल चार साल तक डिलिमिट ना करके इसका जो पूरा context पीछे से आजा दी के अंदोलन के बाद हम जो तब के जो देखते हैं जिस तरह से वो उन interlinkages के साथ मुझे लगता है कि मैं रखने की कोशिश करूँगी और उसमें जैसे हमारा जो constitution है उसका जो आश्चे था यहाँ पे जब बनाया गया तो different जो sections है हमारे समाज के उनकी aspirations को accommodate करना उनके विकास की जरूरतों को यह कोशिश है की गई बाबा साब अंबेड करके leadership में जो draft committee बनी थी उसमें लेकिन जब इसकी implementation का सवाल आता है वो संविधान और वो aspirations जो है उसमें जो betrayal है just after independence, freedom उसके बाद ही शुरू हो जाता है Hindu code bill जो रखा गया महिलाओं को पूरा मुख्य धारा में शामिल करने के लिए उनके जो property rights हैं वो सारे हैं उसके उपर जिस तरह का हमारी parliament का पूरा रुख देखने को मिला बाबा साब अंबेड कर खुद इस्तिफात देने को मजबूर हुए तो हमें ये लगता है कि ये जो मुख्य धारा आजादी के बाद जो बनी है जो implementation के level पे इस तरह की चीजे रही अलप संख्यकों के साथ दलितों के साथ महिलाओं के साथ इस देश के अंदर वो जो मुख्य धारा बनी है वो इनके exclusion से बनी है इस जनतंतर ने इस democracy ने उनकी aspirations को कोई अभी वेक्ती उस तरह से मुख्य धारा के नागरिक की तरह से दी नहीं है साथ यो और इसी वज़े से अब जब थोड़ा सा exposure मिला है थोड़ा सा चीजों को समझने की उनके अंदर अभी capacity पैदा हुई है अपने परियासों से और दूसरे परियासों से अब वो decent तो होगा उस विकास के बारे में सवाल तो खड़े होंगे और वो decent का आप यह देखिए कि अभी जैसे बता रहे थे कि हम खाप पंचायतों के फत्वे के खिलाफ लड़ते हैं वहां पर honor killing जो लेके उसमें क्या है आपका जो state machinery है आपकी जो administration है आपकी जो society की जो leadership है caste leadership जो है वो choice marriage को क्या करती है कि ना कटवाना इज्जत हमारी मिटी में मिला दी वो जो है वो तो वो कहते है और state machinery उनके साथ हलाई करती है पूरा लेकिन हम जो women movement में काम करते हैं हम भली बाती जानत है कि choice marriage जो है वो महिलाओं के लिए एक equality का रिष्टा मतलब शादी के अंदर जो है उसके लिए और एक dignified life के लिए एक रास्ता खोलती है हम यह नहीं करें कि ensure करती है वो उसमें भी बहुत सारी चीजे हैं लेकिन एक रास्ता जरूर खोलती है तो यह जो decent यहां पे पैदा ह हो रहा है कि हम तो बिल्कुल भाई choice marriage के लिए तमाम तरह की चुनाओतिया जो 30 मार्खा समझते हैं अपने आपको उन सब के फत्वे उन सब की bycott उनका सब का hate campaign उसको बरदाश्ट करते हुए लेकिन एक हमें पता है कि जहां पे democracy न हमें जो एक right दिया है क्यों उसको exercise नहीं करेंगे और उसको exercise करने के रास्ते में जो भी आएगा उसे टकराएंगे क्यों नहीं और यह जो चीज है साथियों यह हर खेत्र में है political social values के लावल पे cultural life में हर हर field में है यह चीज एक्जिस्ट कर दिये कि यह exclusion जो है उन तबकों का उनकी aspirations का उनकी dignity का उनके लाड़ प्या का वो deprived अपने परिवारों के अंदर भी लाड़ प्यार से वो जो तब के जो बने हैं तो यह जो लोगतंतर की मुख्य धारा जो बनी है एक तो उसको भी देखना पड़ेगा और फिर जो चार साल का पिछला जो अनुभाव है उसमें तो हादी हो रही है बही जो भी बहुत बचा खुचा जो मिला था अगर उसको भी परियोग कर रहे थे तो पिसले चार साल में तो यह देखने को मिला कि उन तबकों से डिप्राइवड सेक्शन से ले लेके मतलब उन हकों को जो है उनको खोखला करके और जो ऑल्रेडी है जो जो है उनकी तरफ डालने की प पूपफा मेरी बुवार की जमीन पर बनी हुई है शबनम हाशमी जो है वो गुजरात में नहीं जाएगी वो मतलब दूसरे जो लोग है तिस्ता सीतलवार वहां पर केस नहीं लड़ेंगे भई क्यों नहीं लड़ेंगे तुमारे बाप की दिवी डेमोक्रेसी है क्या हमारे सबसे ज्यादा कीमत किसने अदा करी है इस डेमोक्रेसी की हमारे बाप करी है और उसके ओपर दावा जो है वो छोड़ने वाले नहीं है वो दावे को जो है उसको हमेशा मतलब सामने रख के फ्रंट लाइन से टकराएंगे और जो भी उसके अंदर मतलब आएगा उसके साथ जो है वो टकर होगी और देश के नागरिक टकरा रहे हैं और ये डिप्राइट सेक्शन्स जो है साथियो वो टकरा रहे हैं आप देखिए मतलब इवन दे रिलीचियस फिल्ड में जिनको हमारे सच्चा सोदा के गुरू राम रहीम जिसको पूरा मंत्री जो है वो कॉंग्र जो है तो लेकिन दो लड़किया मतलब पूरी जो है जो दो लड़किया जो अपनी डिगनिटी को समझती जो अपने दावे को समझती है वो उन्होंने कितनी कीमत अदा करी भाही मारा गया उनको अपनी आइडेंटिटी छुपा के रहना पड़ा लेकिन आज नतीजा क्या ह कि तमाम मतलब इस सरकार की कोशिशों के बावजूद बचाने की क्या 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 कोशिशे नहीं की इस सरकार ने लेकिन कहां पे है अच्छा सौधा का गुरू जो है कहां पे है आशाराम बापू उस परिवार में कितनी मतलब तकलीफे उठाई हैं वो लड़े हैं वहां हम उनके साथ रहे हैं वहां पे हमने देखा है उन चीजों को जो है छोटी छोटी लड़किया जो है स्कूलों के अंदर बक्वास मारते फिरते हैं कि भी संसकार शिक्षा ये वो सब स्कूलों के अंदर टीचर्स नहीं हैं जहां पर पढ़ना चाहती हैं लड़किया जो है वो नोने आठ्वी सात्वी की लड़कियां तेरा तेरा दिन भूखर्ताल कर रही है कि टीचर चाहिए हमारे स्कूल के अंदर अभी भी दो स्कूलों के अंदर वो भूखर्ताल जो है वो चल रही है वहाँ पर छेड़ छाड के खिलाफ मतलब खुद इनके अपने जो नेताओ के लाडले बेटे हरियाना के अंदर तो मतलब भुद बीजेपी के अध्यक्स का बेटा जो है सुभाश बराला का बेटा विकास बराला रात को ये लोग जो है एश करने के लिए निकलते हैं सडकों के ऊपर लेकिन जो लड़की जिसका पिछा किया उसने उसकी तरफ से क्य अपने घर बाद में गई है और रात को एक बजे ठाने में पहले गई है फायार लॉज करवाने के लिए और उसके बाद जब हिनो न्य ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और बाद में आरे को एक्स्टेंट किया था बेटी खिलाओ जो है वो सारे बेटी पढ़ाओ भेता बचाते नजर आये वहाँ थाने के अंदर हमने देखा इनका हालत जो है कोर्यप के अंदर देखी हिनकी हालत तो, किसान लड़रे, सब लड़रे हैं उसके जरूरत है, यहां पर हमारी मतलब हो सकता है, मैं मतलब ठोड़ा गलत भी हो सकती हूं, पर मुझे यह लगता है कि जो resistance के जो movements है, जो प्रतिरोध की जो का जो नेत्रतव है इस देश के अंदर जो है, उसके पास कोई ऐसी रन्नीती कि जो ये पूरा अंदर छोटे-छोटे स्तर पे जो अपसर्ज, जो decent, जो assertion, जो resistance चलती है, उस सारी एक ताकत को जो है, एक दिश सादे जो वो, वो जो रन्नीती जो है, जो एक हजार साल से, दो हजार साल से, तमाम संसादनों का दोन करते आए हैं, और privileged हैं हर तर ऐसे जो है, वो उनकी तरफ से जो deprived section है, जो deprived किये गे एक हजार, दो हजार सालों से, उनके पाले में खड़े होके, एक रन्नीती बनानी सकती साथ हो परलियमेंटरी पॉलिटिक्स उसका विकल नहीं है वह बहुत इंपर्टेंट स्थम्भ है देखिए उसके अंदर बहुत जहांसे है मतलब हम जब खापन चाहेतों के खिलाब कॉंग्रेस के राज में लड़ते थो तो कॉंग्रेस किस्ते से डिफेंट करती थी खापन चाहेतों को मतलब उसको किसानों की भूमी नजर नहीं आती मजदूरों की भूमी नजर नहीं आती महिलाओं की भूमी नजर नहीं आती जो दिन रात उसको खुंग पसीने से सीचते किस की भूमी नजर आती है खापों की उसको नजर आती है वो तो यह जो केवल पुलिटिकल उस तक फ पढ़ेगी जिसके अंदर जो है जोतीब अफुले उन्होंने जो जिस तरह से काम किया समाज के अंदर क्योंकि साथियों मास जब तक हमारे साथuh हम कितनी बहुत सुन्दर बाते करें कुछ भी करें मास जब तक साथ नहीं तब तक बात बन नहीं रही है हमारी जो है तो उसको साथ लेने के लिए बिल्कुल सामाजिक सांस्कृतिक जीवन जो है वहां पर एक सिविल सोसाइटी बनाने की चुनोती हमारे सामने है और वो सिव उने नाई जो थे वहाँ पर नाईयों को कॉल दी थी कि किसी भी विद्वा के बाल नहीं काटेंगे वो जो है और वहाँ पर जाके जो ताक्तें विद्वाओं के साथ दिस्क्रिमिनेट करती थी उनके ओपर अंकुष लगा अब जो हर्याना के अंदर हम देखते हैं कि जब अब हाँ पर जो मतलब ओनर की लिंग के खिलाफ जब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और तमान तरह से हमारे सामने जो ताक्ते हैं वो कहते हैं कि बहिशकार करो जिनके लड़के लड़की नहीं शादी करी है और हम ये कहते हैं कि भाई किसानों भाई करमचारियों भाई छात्रों जो मतलब प्रोग्रेसिव होने का दावा करते हो इस बहिशकार को तोड़ना तुमारी परिक्षा है तोड़ो इसको बहिशकार को जो है और वहां से वो तोड़ा जाता है साती है उनको मतलब उनकी मां इसेस ने लगा तार पिछले दिनों जो काम करके एक कल्चरल नैशनलिजम, संस्कृतिक राष्ट्रवाद का जो, मतलब वो नारा देके जिस तरह से जो डिप्राइंड सेक्शन्स की भी हमारी ताक्तों को भी जो उन्होंने उस नाम पे अपने साथ जो जूड़ा है, वहां ल इसे इलाकों किसी भी दलित को जो है, वो एक इस इंडिया का, और किसी भी मतलब तीस माररखा का जितना हाख है इसके संसाधनों के ऊपर, वही एक दलित की बेटी का, और सभशे गरीव की बेटी का, बेटे का उनका भी है, एसी civil society जिसके पास ये निखरी हुई नजर हो वो बनाना उसके लिए बहुत बीज है बहुत आंदोलन है बहुत सारी पहले हैं बहुत कीमत अदा कर रहे हैं लोग जो है बस उसको एक रणनीतिक मतलब resistance की ताक्तों की तरफ से एक ऐसी रणनीतिक दी जाए जो उसके सामने सु पश्ट हो रास्ता की इस तरफ बढ़ना है और वो सिविल सोसाइटी बनाने का जो एम लक्ष लेके हम चलेंगे तो इंक्लूजिव इंडिया में इंक्लूड करना पड़ेगा ये नहीं हो सकता की राजनीति आप कर रहे हैं और मैलाएं और दलितों के हिस्से प्रोग्रेसि में मार्जिन पे रहें अगर उनके इश्यूज मार्जिन पे रहें तो इंक्लूजिव नहीं अगोचीज वो इंक्लूजिव बनाना पड़ेगा उप्सी को